Hello everyone, eClass session में आपका स्वागत है। हम इंग्लिश class 6 के ट्यूशन शुरू करने जा रहे हैं। आज हम पढ़ेंगे इंग्लिश subject का book honeysuckle class 6 chapter 3 Taro's rewards. चलिए शुरू करते हैं। This is a story about a thoughtful and loving son. यह एक विचारपूर्ण और प्यारे बेटे की कहानी है। He worked hard, वह कठिन परिश्रम करता है, to fulfil his parents wishes and get some unexpected help. और वह कठिन परिश्रम करता है, किस लिए करता है? कुछ अनअपेक्षित सहायता और इच्छाओं को, अपने माता पिता की इच्छाओं को पूरा करने के लिए कठिन परिश्रम करता है। The young wood cutter named Taro lived with his mother and father on a lonely hillside. एक नौजवान लकड़हारा जिसका नाम Taro है, अपने माता पिता के साथ रहता है ऑन ए लोनली हिलसाइड, एक वीरान ढलान पर। ऑल डे लॉन्ग, सारा दिन, ही चॉप्ड वुड, चॉप्ड होता है टुकड़ों में काटना, वह लकड़ी को छोटे छोटे टुकड़ों में काटता है। इन the forest, जंगल में। दो यद्यपि he worked very hard, वह बहुत कठिन परिश्रम करता है। He earn very little money, वह बहुत कम पैसा कमाता है। This made him sad, इससे वह दुखी होता है। For he was a thoughtful son, क्योंकि वह एक विचारपूर्ण बेटा था। एंड वांटेड, और चाहता था, to give his old parents everything they needed, और अपने बूढ़े माता पिता को वो चीज़ देना चाहता, वो हर चीज़ देना चाहता था जिसकी उन्हें ज़रूरत थी। वन इवनिंग, एक शाम, when Taro and his parents were sitting, जब Taro उसके माता पिता बैठे हुए थे, इन ए कॉर्नर, एक कोने में, ऑफ their हट, उनकी झोपड़ी के कोने में। A strong wind began to blow, एक तेज हवा बहना शुरू एक तेज हवा ने बहना शुरू किया। It whistle through the cracks of hut. Cracks होता छेद। उसने झोपड़ी के छेद से सन की आवाज़ शुरू की। एंड एवरीवन, और प्रत्येक, फेल्ट वेरी कोल्ड, और प्रत्येक ने बहुत ठंड महसूस की। सडनली, अचानक से, Taro's फादर सेड, Taro के फादर ने कहा, I wish, मेरी इच्छा है, I had a cup of sake, कि मुझे एक साकी का एक कप मिले। साकी होता है जैपनीज अल्कोहल है, ड्रिंक्स है जो राइस से बनती है। It would warm मी, यह मुझे गर्म करेगी। And do my old heart good, और मेरे पुराने जो दिल को थोड़ा सा अच्छा महसूस करवाएगी। This made Taro sadder than ever, इससे Taro पहले की अपेक्षा दुखी महसूस करता है, दुखी हो जाता है। फॉर, क्योंकि the heart warming drink, दिल को गर्म करने वाली या जो सीने को गर्म करने वाली जो ड्रिंक थी, कॉल्ड साकी, जिसे साकी कहते थे, वॉज वेरी एक्सपेंसिव, बहुत ज़्यादा महंगी थी। How do I earn more money, मैं ज़्यादा पैसे कैसे कमा सकता हूँ। He asked himself, उसने अपने आप से पूछा। How do I get a little sake, मैं एक छोटी सी साकी कैसे प्राप्त करूँगा। For my poor old father, मेरे बूढ़े माता पिता के लिए, मेरे बूढ़े पिता के लिए। He decided, उसने निश्चय किया, to work harder than ever, पहले की अपेक्षा ज़्यादा मेहनत करने का उसने निश्चय किया। नेक्स्ट मॉर्निंग, अगली सुबह, Taro jumped out of bed, Taro bed से कूदा, मतलब बेड से उठा। अर्लियर, जल्दी, then usual, हमेशा की बजाय थोड़ा जल्दी उठा। And made his way to the forest, और जंगल की तरफ चल दिया। ये जंगल की तरफ अपने उसने रास्ता बनाया। ही चॉप्ड एंड कट, उसने टुकड़ों में काटा। किसको? लकड़ी को। ऑब्वियसली वो फॉरेस्ट में गया है, जंगल में गया है, तो लकड़ी को ही काटेगा। He chopped and cut, chopped and cut. As the sun climb, जैसे ही सूरज चढ़ा, and soon he was so warm, शीघ्र ही वह इतना गर्म था, that he had to take off his jacket, उसने उसकी जैकेट उतारनी पड़ी। टेक ऑफ कपड़े उतारना, उसने उसकी जैकेट उतार दी।
His mouth was dry, उसका मुंह सूखा था। And his face was wet with sweat, और उसका चेहरा पसीने से, स्वेट पसीना, पसीने के साथ भीगा हुआ था। My poor old father, मेरे बूढ़े पिता, ही थॉट, उसने सोचा, if only, काश, he was as warm as I, वह उतने गर्म होते जितना मैं हूँ। एंड विद that, और इस विचार के साथ और इस चीज़ के साथ, ही बिगेन टू चॉप, वो काटना शुरू किया, इवन फास्टर, और भी तेज़ी से, थिंकिंग ऑफ एक्स्ट्रा मनी, ज़्यादा पैसे के बारे में सोच के। He must earn to buy the sake to warm the old man's bones, कि वह बूढ़े आदमी की जो हड्डियों को गर्म करने के लिए साकी अवश्य खरीदेगा। Then suddenly, तब अचानक से, Taro स्टॉप चॉपिंग, Taro ने काटना बंद कर दिया। What was that sound, वो क्या आवाज़ थी ही जो कि ही उसने हर्ड सुनी। Could it possibly be rushing water, क्या एक तेज चलता हुआ पानी था? Taro could not remember, Taro को याद नहीं था। एवर सीइंग और हियरिंग की कभी उसने सुना हो या देखा हो, ए रशिंग स्ट्रीम, एक चलती हुई जलधारा, चलते हुए धारा, in that part of forest, जंगल के उस हिस्से में। He was thirsty, वह प्यासा था। The axe dropped out of his hand, axe जो कुल्हाड़ी है उसके हाथ से गिर गई। एंड he रैन, और वह दौड़ा, in the direction of sound, आवाज़ की दिशा में दौड़ा। Taro saw a beautiful little waterfall, Taro ने एक सुंदर छोटा जलप्रपात देखा। हिडन, छिपा हुआ, बिहाइंड ए रॉक, चट्टान के पीछे छुपा हुआ। Kneeling at a place, एक जगह पे घुटनों के बल आके, where the water flowed quietly, जहाँ पे पानी शांति से बह रहा था। He cupped a little in his hand, उसने उसके हाथ में थोड़ा सा भरा, मतलब उसने अपने हाथों को एक कप की तरह बनाया। एंड और put it to his lips, और उसके होठों पे रखा। वाज it water, क्या पानी था? और वाज it साकी, या फिर ये एक साकी था? यह एक स्वादिष्ट साकी थी, इंस्टीड ऑफ कोल्ड वाटर, ठंडे पानी की बजाय। आज की वीडियो में सिर्फ इतना ही, बाकी का लेसन हम नेक्स्ट वीडियो में कवर करेंगे। Thanks for watching this video. अगर आपको ये हमारी वीडियो अच्छी लगी तो लाइक कीजिए, शेयर कीजिए और हमारे eClass session चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thank you very much.